ब्रहस्पती ग्रह हमारे सौर मंडल का पांचवा ग्रह है यह आकृती में सबसे बड़ा है ब्रहस्पती ग्रह के पास बहुत सारे चंद्रमा है जो हर वक्त इसके चक्कर लगाते रहते हैं यह ग्रह सूर्य से पांचवे नंबर पर आता है ब्रहस्पती ग्रह इतना बड़ा ह कि यदि पूरे सौर मंडल के सारे ग्रह को मिला दिये जाएं सूर्य को छोड़ कर तो भी यह उससे लगभग धाई गुना ज्यादा बढ़ा होगा ब्रहस्पती ग्रह के पास में बड़ा ही ताकतवर गुरुत्वा कर्शन बल है जो पृत्वी से भी कई गुना ज्यादा है अर्थात वहां पर सामान्य चीजें भी पृत्वी से कई गुना भारी होती है ब्रिहस्पती ग्रह पर एक बहुत बड़ा लाल धबा दिखाई देता है जिसे Great Red Spot भी कहा जाता है ये एक प्रकार का भयंकर तूफान है जो लगभग सत्रा शताबदी से देखा जा रहा है ये सत्रा रवीन शताबदी से पहले नहीं देखा गया था ये लाल तूफान लगभग 350 सालों से ऐसे ही एक्टिव है ब्रिहस्पती ग्रह लगभग सारा का सारा हाइड्रोजन से बना हुआ है लेकिन हीलियम भी इसके द्रव्यमान का एक चौथाई और इसके पूरे भार का दस्वा हिस्सा है इसमें चटान की परत होने की पूरी संभावना है लेकिन दूर से देखने पर पता चलता है कि ब्रिहस्पती ग्रह पर एक ठोस सतह का पूरा अभाव है अगर हम यह कहें कि ब्रिहस्पती ग्रह सौरा मंडल में सभी ग्रहों में से सबसे तेज घूमता है तो यह गलत नहीं होगा ब्रहस्पती ग्रह के चारों ओर छोटे-छोटे ग्रहों की एक शक्तिशाली चुमकिय प्रणाली है जो की एक घेरे के आकार में है अगर इसे दूसरे शब्दों में कहा जाए तो यहाँ पर दिन और रात सबसे कम समय के होते हैं अर्थात ब्रहस्पती ग्रह पर मात्र 9 घंटे 55 मिनट के अंदर अपना पूरा चक्कर लगा लेता है ब्रहस्पती ग्रह की पूँच की लंबाई शणी ग्रह की पूरी कक्षा के बराबर है ब्रहस्पती ग्रह के तकरीबन 80 से ज्यादा चंद्रमा उपक ग्रह है ब्रहस्पती ग्रह सौरमंडल के सभी ग्रहों में से सूर्य को छोड़ कर सबसे पुराना ग्रह है ब्रहस्पती ग्रह सबसे तेजी से घूमता है इसी वजह से यह थोड़ा छप्टा भी है ब्रहस्पती ग्रह का व्यास 1,42,984 किलोमीटर का है ब्रिहस्पति ग्रह में लगभग 90 परिसतर हाइड्रोजन और 10% हीलियम है जैसा कि हम जानते हैं कि हाइड्रोजन के परमाणू हीलियम के परमाणू की तुलना में अधिक छोटे होते हैं इसलिए ब्रिहस्पती ग्रह में हाइड्रोजन का भाग 75% और हीलियम का भाग लगभग 24% होता है.